नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News मैं हूँ आपके साथ अरचना कॉशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरिज तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं टाटा मोटर्स ने अपनी टियागो एनरजी को भायत में लॉंच कर दिया है ये मार्किट में मौदूद टियागो का कॉस हेच्वेक वर्चन है साथ ही कमपनी ने टाटा टियागो जेटीपी को भी इस दिवाली तक लॉंच करने की पुष्टी की है इस नई कार की लंबाई और चड़ाई को भी काफी हद तक बढ़ाया गया है जिसकी वज़ा से इसके कैबिन में अब और जादा स्पेस मिलेगा कमपनी ने अपनी इस कार की लॉंचिंग के मौके पर टाटा टियागो जेटीपी को भी इस दिवाली तक लॉंच करने की पुष्टी कर दी है कर लोगों में काफी उस सुखता है कमपनी ने पहले इसे इसी साल लॉंच करने का प्लैन किया था लेकिन कोई घोशना नहीं की गई थी लेकिन अब बस सभी के आसों को विराम लगाते हुए कमपनी ने टियागो जेटीपी को दिवाली तक लॉंच करने का एलान कर दिया है इस एनार्ची कार की ग्रिल, हैंड लैंप्स, बहारी शीशे, बी पिलर, छट, रियर स्पाइलर और 14 इंच अलॉई वेल पर ब्लैक कलर का इस्तिमाल हुआ है क्रॉस ओवर कार वाला लुक लाने के लिए इसमें डोर, वील, आर्चर और टैल गेट पर प्लास्टिक क्लेंडिंग दी गई है पीछे वाले बंपर में फोक्स स्किड प्लेट लगाई गई है कार के AC वेंट सेंटर कंसोल और गियर लेयर पर सिल्वर फिनिशिंग दी गई है रेगुलर टियागो में टूटिन ओडियो सिस्टम लगा है वहीं टियागो एनार्ची में टीगोर वाला 5.0 इंच टच स्क्रीन सिस्टम दिया गया है साथ ही टियागो एनार्ची की लंबाई और चड़ाई को भी बढ़ाया गया है जिसकी वज़ा से इसके कैबिन में और जादा स्पेस मिलेगा कार के इंचन की बात करें तो इसमें रेगुलर मॉडल वाले पैट्रूल और डीजल इंचन दिये गए है पैट्रूल वेरियंट में 1.2 लीटर का इंचन लगा है जो 85 PS की पावर और 114 यानिक 114 अनम का टॉर्क देता है इस कार के पैट्रूल वर्जन की कीमत 5.50 यानिके 5,50,000 रुपए है और डीजल वर्जन की कीमत 6,32,000 रुपए है इस नएकार में कैन्यन, ओर्रेंज, मालाबार, सिल्वर और फॉजी वाइट जैसे कलर्स उपलब्ध है दोस्तों अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो हमारी स्टोरी को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब और हमारे चैनल को करना अगर डर उपले